Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिजाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही इजी पैटर्न है। इस पैटर्न को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं। बच्चों के Sweater, बड़ों के Sweater, Cardigan, Jacket, जहाँ चाहे आप इसको बना सकती हैं। राइट साइड है देखिए ये इस पैटर्न का, और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो चलिए इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें सिक्स के मल्टीपल फंदे चाहिए, प्लस टू एक्स्ट्रा हमारी डिज़ाइन ये सेट हो जाएगी। तो देखिए चार और ये दो छः, छः छः छः, इस तरीके से हम फंदे लेंगे, प्लस टू एक्स्ट्रा, तो हमारी ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी। ये डिज़ाइन हमारी बारह सिलाइयों की है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट रो इसका राइट साइड से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए सबसे पहले दो फंदे उल्टे बनाएंगे, चार फंदे सीधे। तो एक, दो, तीन, चार, इन्हीं छह फंदों को हमें रिपीट करना है। ऊन अपनी तरफ, दो उल्टे फंदे, ऊन पीछे, एक, दो, तीन और चार सीधे फंदे, दो उल्टे फंदे, चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार, लास्ट में दो उल्टे फंदे। सेकेंड रो रॉन्ग साइड से जो फंदे जैसे हैं उनको हम वैसे ही बनाएंगे। तो दो सीधे फंदे, ऊन अपनी तरफ, चार उल्टे फंदे, एक, दो, तीन और ये चार। इन्हीं छह फंदों को हम रिपीट करेंगे। उन पीछे दो सीधे फंदे, चार उल्टे फंदे, दो, तीन और ये चार। उन पीछे दो सीधे फंदे, एक, दो, तीन, चार, लास्ट में दो सीधा।
Third row right side same, दो उल्टे फंदे, उन पीछे चार सीधे फंदे, एक, दो, तीन, चार, ऊन अपनी तरफ, दो उल्टे फंदे, एक, दो, तीन, चार सीधे फंदे, फिर से दो उल्टे फंदे, एक, दो, तीन और ये चार सीधे फंदे, लास्ट में दो उल्टे फंदे। चौथी सिलाई रॉन्ग साइड से एक बार फिर से जो फंदे जैसे हैं उनको हम वैसे ही बनाएंगे। तो दो सीधे फंदे, एक, दो, तीन, चार उल्टे फंदे, दो सीधे, एक, दो, तीन, चार उल्टे फंदे, दो सीधे फंदे, एक, दो, तीन, चार उल्टे फंदे और लास्ट में दो सीधा। तो ये हो गया देखिए चार सिलाई हमारा सेम, जो फंदे जैसे हैं राइट साइड से रॉन्ग साइड से दोनों तरफ से जो फंदे जैसे हैं उनको वैसे बिन देना है। दो सीधा, सॉरी दो उल्टा चार सीधा, ये हमारा पैटर्न है। फिर दो सीधा, दो उल्टा चार सीधा, दो उल्टा चार सीधा, लास्ट में दो उल्टा। अब पांचवी सिलाई में पांचवी सिलाई सीधी बीनी जाएगी। तो पहला फंदा सीधा, दूसरा फंदा भी सीधा। और अब ये जो चार फंदे हैं इसमें से देखिए ये दो फंदे, सबसे पहले ये पीछे के फंदे को आगे करके ये आगे वाला फंदा हम बीच में ले जाएंगे और इन दोनों को बिनेंगे सीधा। और अब ये जो दो फंदा है ये फंदा हम बीच में लाएंगे इस तरीके से ऐसे, और बीच वाला फंदा बाहर की तरफ। ये देखिए जो दो उल्टा था इसको हमने दो सीधा बनाया और इसके बाद इन चार फंदों में से पहला फंदा बीच में, लास्ट फंदा बीच में और बीच के दोनों फंदे किनारे किनारे। इन्हीं छह फंदों को हमें रिपीट करना है। दो सीधा, अब देखिए ये फंदा यहाँ आएगा, ये फंदा यहाँ, ये बाहर, ये बाहर। तो इसके लिए ये फंदा बीच में लाना है तो हम सबसे पहले पीछे वाला फंदा ऐसे करके ये करेंगे और पहले फंदे को अंदर की तरफ करके पीछे वाले फंदे को हम पहले बीनेंगे, एक फिर दो। और अब जो चौथा फंदा है उसको हमें बीच में लाना है तो ये देखिए तीसरे फंदे को बाहर की तरफ करके सबसे पहले ये चौथा फंदा और फिर ये तीसरा फंदा। तो ये इस तरीके से चार फंदे हमारे सेट हो गए। दो सीधे फंदे, ये देखिए पीछे वाले फंदे को इस तरह से लेके दोनों फंदे निकाल लिए और अब पहले फंदे को हम बीच में लाएंगे और दूसरे फंदे को पहले बीनेंगे, फिर पहले फंदे को। अब चौथा फंदा बीच में लाएंगे तो ये देखिए ऐसे, और तीसरे फंदे को बाहर की तरफ। तो ये चार फंदा जो है हमारा एक तरह से ओपन केबल की तरह हमारा बन जाएगा, देखिए ऐसे। और लास्ट में दो फंदे सीधे। छठवीं सिलाई रॉन्ग साइड से पूरा उल्टा उल्टा, एक दो जो हमने फंदे डाले हैं, मैंने सिक्स के मल्टीपल करके six plus six plus two किया है, टोटल ट्वेंटी फंदे मैंने लिए हैं इस पैटर्न के लिए। तो रॉन्ग साइड से सारे फंदे इस तरीके से उल्टे उल्टे। अब यही जो डिजाइन है थोड़ा सा चेंज होगा, तो इसके लिए देखिए ये जो बीच में ये दो फंदे गए हैं, अब ये दो फंदे हमारे उल्टे बनेंगे बीच के, और इन फंदों में से पहला फंदा हम रहने देंगे और इन दो फंदों को हम सीधा बनाएंगे। तो पहला फंदा ऐसे ही ले लेंगे सीधा ही, और दो फंदे हम सीधा बनाएंगे ऊन अपनी तरफ, और ये जो फंदे हमने ट्विस्ट करके बीच में किए थे इनको हम उल्टा बनाएंगे, ऊन पीछे। अब देखिए एक दो तीन और ये चार, ये चार फंदे हमारे सीधे, एक दो तीन और ये चार। ऊन अपनी तरफ, जो दो फंदे हमारे सेंटर में आए हैं इनको हम उल्टा बनाएंगे, एक दो, ऊन पीछे। फिर से देखिए एक दो, ये जो दो उल्टे फंदे थे और प्लस जो बीच वाले फंदे बाहर की तरफ गए हैं ये अब हो जाएंगे चार फंदे ऐसे सीधे।
और ये जो बीच में दो फंदे आए हैं इनको हम एक और दो उल्टा बनाएंगे। लास्ट में दो फंदे सीधे और ये हमारा किनारे वाला फंदा, इसको भी हम सीधा बना देंगे। अब देखिए ये एक तरह से ये हमारा कॉर्नर का फंदा, इसको काउंट नहीं करेंगे तो ये हो गया दो सीधा। ये जो ट्विस्ट होके बीच में गया है दो उल्टा चार सीधा, दो उल्टा चार सीधा, दो उल्टा, फिर दो सीधा और ये हमारा कॉर्नर का फंदा। रॉन्ग साइड से फिर जो फंदे देखिए जैसे हैं उनको हम वैसे ही बनाएंगे। तो ये है हमारी आठवीं सिलाई, तो ये देखिए दो तीन, अब दो सीधे फंदे, ऊन अपनी तरफ, एक दो तीन और ये चार उल्टे फंदे, ऊन पीछे, दो सीधे फंदे, एक दो तीन चार उल्टे फंदे, उन पीछे, दो सीधे फंदे और दो उल्टे फंदे। ये हमारा फंदा कॉर्नर का सी उल्टा। तो ये देखिए आठ सिलाई हो गई। नाइन्थ रो सेम, सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा। तो ये दो सीधा हो गया कॉर्नर का फंदा लेके। अब दो उल्टा, उन पीछे, एक दो तीन और ये चार सीधा, ऊन अपनी तरफ, दो उल्टा, एक दो तीन चार सीधा, दो उल्टा और एक दो सीधा, लास्ट का फंदा भी सीधा। टेंथ रो दसवीं सिलाई, किनारे का फंदा, इसके बाद दो उल्टा, इसके बाद हमारा जो रिपीट पैटर्न है देखिए दो सीधे फंदे, चार उल्टे फंदे, एक दो तीन चार, दो सीधे फंदे, चार उल्टे, एक दो तीन चार, दो सीधे फंदे, लास्ट में दो उल्टे फंदे और किनारे वाले फंदे को भी हम उल्टा बना लेंगे।
तो ये हो गई टोटल दस सिलाई। अब फिर से ग्यारहवीं सिलाई में यही पैटर्न रिपीट करेंगे इन चार फंदों पे। तो सबसे पहले देखिए, ये हमारा जो किनारे का फंदा है इसको हम बनाएंगे सीधा। अब ये बाहर वाला फंदा हम अंदर की तरफ लाएंगे, क्योंकि सिर्फ दो फंदे हैं तो इधर से हम इधर लाएंगे और ऐसे ये फंदा हम बाहर ले जाएंगे। तो ये हो गया। इन दोनों को सीधा बिन लेंगे। ये जो दो उल्टे फंदे थे इनको भी सीधा बनाएंगे। अब ये जो चार फंदा देखिए, ये फंदा यहाँ, ये फंदा यहाँ, तो इस तरह से पहले दो फंदा लेंगे ऐसे। पहले फंदे को बीच में लाया, दूसरे फंदे को पहले बनाएंगे और पहले फंदे को बाद में। अब चौथा फंदा बीच में लाएंगे और तीसरे फंदे को बाहर की तरफ करेंगे ऐसे। तो चौथे फंदे को पहले बनाएंगे और तीसरे फंदे को बाद में सीधा ही। ये देखिए, अब दो सीधा जो हमने बीच में दो उल्टे फंदे बनाए थे। अब ये चार फंदे, तो पहले पीछे के फंदे को बनाना है। तो ये देखिए, दूसरा फंदा आगे करके सीधा, फिर पहला फंदा सीधा, चौथे फंदे को बीच में लाएंगे इस तरीके से। तो चौथा फंदा पहले सीधा और फिर तीसरा फंदा सीधा। अब ये दो सीधे फंदे और अब इधर वाले जो दो फंदे हैं तो ये देखिए इधर जाएगा ऐसे और ऐसे। तो इस तरीके से ये हमने बना लिया और किनारे पे ये बारहवीं सिलाई, सारी सिलाई जो है पूरे फंदे जो हैं हम ऐसे उल्टे उल्टे बना लेंगे। ये बारह सिलाई का हमारा पैटर्न यहाँ पे कंप्लीट है। ये देखिए, अब पहली सिलाई जब हमको रिपीट करनी है तो यहाँ पे हम दो फंदे उल्टे बनाएंगे ये, और ये फंदा देखिए जो अंदर से इधर से बाहर की तरफ गया यहाँ से, और ये ये चार फंदे हम सीधे बनाएंगे और जो ट्विस्ट होके दो फंदे सेंटर में आए हैं इनको हम उल्टा बनाएंगे। तो एक, दो, तीन, चार, यहाँ से ये हमारी पहली सिलाई रिपीट हो रही है। ऊन अपनी तरफ दो उल्टे फंदे, चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। तो देखिए जो ये चार फंदे हैं, दो उल्टे पहले थे, ये जो हमने ट्विस्ट किया किनारे के फंदे को बीच में किया और बीच का फंदा जो किनारे आया वो अब ये हो गया सीधा इधर, और इधर से जो आया वो सीधा और दो फंदा ये, तो ये मिलके हो गए चार फंदे। और जो बीच में दो फंदे आए हैं इनको हमने उल्टा बनाना है। तो ये देखिए बीच के दो फंदे उल्टे और ये चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और किनारे के दो उल्टे फंदे। तो ये हमारी पहली सिलाई यहाँ से रिपीट हो गई। देखिए इस तरीके से ये हमारा एक बार यहाँ बनेगा, एक बार यहाँ बनेगा, तो ये हमारा पैटर्न है। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये पैटर्न पसंद आता है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।